दोस्तों नमस्कार, currentaffairs में एक बार फिर से आपका स्वागत है। सबसे पहले रिपब्लिक डे की आपको बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं और बधाइयां। एक बात और आपको जानकर, अ, जानना चाहिए कि आखिर ये 26 JANUARY का डेट जो हम लोग मनाते हैं इसका महत्व क्या है। तो देखिए, आपको इसके लिए मैं बताऊं, 26 JANUARY को हमारा संविधान लागू तो हुआ था, लेकिन गणतंत्र दिवस मनाने का कारण संविधान लागू कराना ही नहीं है, क्योंकि कई सारे ऐसे देश होते हैं जिनका नाम शुरू होता है रिपब्लिक से, और कई सारे देश होते हैं जिनका नाम रिपब्लिक से नहीं शुरू होता है, लेकिन फिर भी उनका संविधान होता है, है ना। जैसे कि हम लोग हैं रिपब्लिक ऑफ इंडिया, हमारा एक संविधान भी है लेकिन हम रिपब्लिक भी हैं। लेकिन ब्रिटेन, उसका भी संविधान है लेकिन वो रिपब्लिक नहीं है। तो ये रिपब्लिक क्या होता है, आखिर रिपब्लिक डे कैसे मनाते हैं हम लोग? दरअसल जिस भी राष्ट्र का कोई राष्ट्राध्यक्ष चुन, चुना जाता है एक नियमित अंतराल के बाद, उसको रिपब्लिक कहा जाता है। तो आपको जानकर आश्चर्य होगा कि जो चाइना है, चाइना एक गणतंत्र नहीं है, लोकतंत्र नहीं है, सॉरी लोकतंत्र नहीं है, लेकिन फिर भी वो एक रिपब्लिक है। तो उसके नाम के आगे रिपब्लिक ऑफ चाइना लिखा जाता है। और तो और पाकिस्तान भी एक रिपब्लिक है, ठीक है, तो इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान उसे लिखा जाता है। लेकिन कभी आप ब्रिटेन के सामने रिपब्लिक नहीं पढ़ेंगे या सऊदी अरेबिया के सामने आप रिपब्लिक नहीं पढ़ेंगे। तो ठीक है, रिपब्लिक का मतलब आपके समझ में आ गया होगा। रिपब्लिक का मतलब होता है एक ऐसा देश जिसका राष्ट्राध्यक्ष चुना जाता है। अब हम बात करें ये 26 JANUARY का महत्व क्यों है और इसी दिन हम रिपब्लिक डे क्यों मनाते हैं। तो देखो, सबसे पहले इसका महत्व के बारे में समझते हैं। एक संविधान, एक बैठक हुई थी कांग्रेस की 1929 में, 1929 में, जो बैठक हुई थी लाहौर के अंदर। कहां पर हुई थी मित्रों? लाहौर में। और इसके अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। और इसी बैठक के अंदर कांग्रेस ने यह कहा कि आज के बाद हमारा जो एम होगा वो होगा पूर्ण स्वराज का। क्या होगा? पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वराज। यानी कि आज के बाद देखो, सबसे पहले अभी तक जो कांग्रेस थी वो डिमांड कर रही थी कि उसे एक डोमिनियन स्टेटस दे दिया जाए। डोमिनियन स्टेटस का मतलब यह होता है कि जो सत्ता होगी वो तो भारत के लोग चलाएंगे, लेकिन जो राष्ट्राध्यक्ष होगा वो ब्रिटेन का, जो वहां का जो अध्यक्ष होगा, जो ब्रिटेन का राष्ट्राध्यक्ष होगा वही हमारा भी होगा। ये डोमिनियन स्टेटस इसको कहा जाता है, हिंदी में अधिराज्य बोलते हैं। लेकिन 1929 में किसका रिजोल्यूशन पास किया गया था? पूर्ण स्वराज का। और इसी रिजोल्यूशन के बाद यह कहा गया कि 26 JANUARY 1930 को हम जो है अपना इंडियन फ्लैग फहराएंगे। और 26 JANUARY 1930 को सिंबॉलिक रूप से रावी नदी के किनारे हमने इंडियन फ्लैग फहराकर इंडिपेंडेंस डे मनाया था। इसी दिन को कोमेमोरेट करने के लिए क्या किया गया? हमारा संविधान 26 JANUARY 1950 को लागू किया गया। ठीक है मित्रों, आपको जानकर यह आश्चर्य होगा कि जो संविधान दिवस मनाया जाता है वो कब मनाया जाता है? 26 नवंबर को मनाया जाता है, क्योंकि 26 नवंबर 1949 को, कब? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, 1949 को संविधान बनकर तैयार हो चुका था और संविधान सभा में पास भी हो गया था। लेकिन ये दो महीने का अंतर हमने वेट क्यों किया? क्योंकि हम वही 26 JANUARY 1930 वाला दिन याद करना चाहते थे, इसीलिए 26 JANUARY 1950 को ये हमारा संविधान देश में लागू हुआ। बात समझ में आ गई? तो ठीक है, रिपब्लिक डे की शुभकामनाएं आप लोगों के लिए। चलिए फिर से हम इसको क्वेश्चन के ऊपर चले बढ़ जाते हैं कि क्वेश्चन आज क्या क्या CURRENT AFFAIRS से रिलेटेड हैं। काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं। चलिए सबसे पहले हम अगर बात करें इसमें fourteenth edition of Aero India 2023 will be held on February in February में ये 2023 में चौदहवां संस्करण एरो इंडिया का जो है आयोजित किया जाएगा। कहाँ किया जाएगा ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो बेंगलुरु में, हैदराबाद में, चेन्नई में या भुवनेश्वर में, कहां पर किया जाएगा मित्रों? तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट है, यानी कि बेंगलुरु के अंदर ये किया जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Chris Hipkins was sworn in as 41st prime minister of, तो क्रिस हिपकिंस ने किसके इकतालीसवें प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? ठीक है ना, तो ये इन्होंने ली है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड जानते हैं आप, ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया के बगल में एक छोटा सा, देखिए अगर ऑस्ट्रेलिया का एक छोटा सा नक्शा खींचने की कोशिश की जाए तो कुछ इस तरीके से ऑस्ट्रेलिया आपको दिखाई पड़ता है, इस, इस तरीके से ऑस्ट्रेलिया, और यहां पर इधर न्यूजीलैंड है, है ना। तो न्यूजीलैंड इसी के ये प्रधानमंत्री बने हुए हैं। ठीक, अब इन्होंने क्या, जो उनकी पूर्व प्रधानमंत्री थी जेसिंडा एडर्न ने, उन वो उन्होंने इस्तीफा दे दिया था और उसके बाद अब ये आपके क्रिस हिपकिंस जो है इन्होंने प्रधानमंत्री की शपथ ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Who has been selected as the ICC T twenty cricketer of the year for the year 2022? 2022 के लिए किसे ICC cricketer of the year 2020 चुना गया था? ठीक है ना, तो ये कौन है? ये सूर्य कुमार, जोस बटलर, विराट कोहली या सिकंदर राज, कौन है ये? सूर्य कुमार यादव। जानते हैं ना, इतने लंबे लंबे छक्के लगाए थे, ठीक है, और अभी भी काफी फेमस है ये, ठीक है ना। कम बॉल पे ज्यादा रन चाहिए तो सूर्य कुमार यादव को उतार दो, जल्दी से जल्दी ये कवर कर ले जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। The 2023 edition of Tropex is the largest exercise of, Tropex का 2023 संस्करण किसका सबसे बड़ा एक्सरसाइज है? Indian army, Indian navy, air force या बीएसएफ? तो हमारी आर्म फोर्स एक्सरसाइज करती रहती है, तो कौन है इसमें से? तो इंडियन नेवी, याद रखिएगा, इंडियन नेवी बाइनियल एक्सरसाइज है, लंबे समय के लिए ये चलता है, तीन महीने तक लगभग चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who has been awarded the ICC T twenty women cricketer of the year for 2022? 2022 के लिए महिलाओं में टी ट्वेंटी के लिए बेस्ट क्रिकेटर का अवार्ड किसने जीता? आईसीसी वाला किसने जीता है? नीरा डार या ताहलिया मैग्राथ, सोफिया डेविन या स्मृति मंधाना, किसने जीता? तो ये है तहलिया मैग्राथ। कौन है? तहलिया मैग्राथ। एक मैग्राथ बॉलर भी हुआ करते थे ऑस्ट्रेलिया के, ठीक है ना, सचिन और उनकी आपस में काफी लगी रहती थी हमेशा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who has been appointed as the CEO of Tata Trust? तो टाटा ट्रस्ट के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, है ना? तो ये है आपके सिद्धार्थ शर्मा। कौन है? सिद्धार्थ शर्मा का टाटा ट्रस्ट का नया सीईओ बनाया गया है। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकता है। PepsiCo Foundation and Care has launched a program She Feeds the World in which state? PepsiCo Foundation और केयर ने किस राज्य में शी फीड्स द वर्ल्ड कार्यक्रम शुरू किया है? बिहार, वेस्ट बंगाल, झारखंड या ओडिशा? किसमें, कहां पर शुरू किया गया है ये तो आप लोगों को बताना है कहां पर शुरू किया ये। तो ये है वेस्ट बंगाल, ऑप्शन बी आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। International custom day is observed every year on. तो याद रखो आज आप गणतंत्र दिवस मना रहे हैं और फिर क्या मनाएंगे? कस्टम डे भी मनाएंगे, यानी 26 JANUARY को क्या मनाया जाता है? इंटरनेशनल कस्टम डे मनाया जाता है। ठीक है ना, कस्टम ड्यूटी जानते हो ना कि कस्टम ड्यूटी एक प्रकार का टैक्स है, डायरेक्ट टैक्स है, इनडायरेक्ट टैक्स है, कमेंट में बताना। ठीक है ना कि कस्टम ड्यूटी जो लगती है वो डायरेक्ट टैक्स है या इनडायरेक्ट टैक्स है, आपको बताना है। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which Indian movie has been nominated for the best documentary short in Oscar Award 2023? Oscar Award के लिए किस भारतीय फिल्म को सर्वश्रेष्ठ लघु फिल्म के लिए नामांकित किया गया है? आपको बताना है। All the Breath, the Elephant Whispers, RRR, Tell It Like a Women. तो आरआर तो लघु फिल्म है नहीं, बड़ी फिल्म है, हटा दो। तो कौन सा सही है? बी ऑप्शन सही है, द एलिफेंट विस्पर्स। ठीक है ना, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which ministry has organized 6 day mega event Bharat Parv at Red Fort? Red Fort पर भारत पर्व किस मंत्रालय के द्वारा मनाया गया है? ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो कौन सा मंत्रालय है? यह आपका टूरिज्म मिनिस्ट्री है। ठीक है मित्रों, next question, Union Health Minister has launched the U-WIN platform to keep a digital record of. केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने किसका डिजिटल रिकॉर्ड रखने के लिए यूविन मंच लॉन्च किया है? किसके लिए किया है? मेडिसिन, हेल्थ वर्कर्स, वैक्सीनेशन या प्रेगनेंसी, किसके लिए है? तो ये है वैक्सीनेशन। यूविन तो आप जानते ही ना कि एक तो कोविन आपका ऐप भी है जिसपे जाकर आप लोग लगवाते थे अब वैक्सीनेशन, तो ये क्या है? ये नया यूविन है। तो यूविन को याद रखिएगा किससे रिलेटेड है? ये वैक्सीनेशन से रिलेटेड है। और अगर आपने वैक्सीन नहीं लगवाया है तो जरूर लगवाइए, और अगर आपने बूस्टर डोज नहीं लगवाया तो वो भी लगवा लीजिए। ठीक है ना, कोरोना तो जानते ही हैं अब कभी भी आता जाता रहता है, ठीक, तो उससे बचने के लिए आप लोग ये वैक्सीन जरूर लगवा लीजिए। ठीक है मित्रों, आज की क्लास हम लोग यहीं पे खत्म करते हैं। आपका जुड़ने के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूलें। ठीक है, आज के लिए भारत माता की जय, जय हिंद।